मैं इस समय मौजूद हूँ रियासी के सलाल गांव में। ये वही गांव है जहां पर 5.9 मैट्रिक टन लिथियम जो है वो मिला है और इस लिथियम को लेकर पूरे देश ने जिस तरीके से जश्न मनाया, यहाँ के लोगों ने जश्न मनाया। इन लोगों का कहना था कि इस लिथियम के मिलने के बाद अब इनकी ज़िंदगी बदल जाएगी, लेकिन अब इस लिथियम के कुछ नेगेटिव इफ़ेक्ट भी जो हैं वो इनको देखने को मिल रहे हैं। हालांकि देश के लिए तो ये बेहतर होगा, लेकिन जो यहाँ के रिहाइश है, जो यहाँ के बाशिंदे लोग हैं, जिन्होंने इन्हें यहाँ पर अपना घर बनाया हुआ है, उन लोगों को कुछ आ, हो सकता है परेशानी का सामना करना पड़े। हालांकि अभी तक सरकार की तरफ से कुछ स्पष्ट नहीं कहा गया है, लेकिन डीसी की तरफ से एक ऑर्डर दिया गया है और ये कहा गया है कि इस पाँच किलोमीटर के दायरे में जितने लोग रहते हैं, जितने घर हैं, उनकी गिनती की जाए, कुल कितने घर हैं और कुल कितने बाशिंदे यहाँ पर रहते हैं, कितने लोग यहाँ पर रहते हैं, उसकी गिनती की जाए। और ये जो ऑर्डर कॉपी आप देख रहे हैं, ये डीसी के उसी ऑर्डर कॉपी की एक एक प्रति है, एक कॉपी है जिसे हम आपको इस समय दिखा रहे हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो जिन चेहरों पर अभी तक बहुत खुशी नज़र आती थी, खुशी इस बात की जो लिथियम मिला है उसकी अभी भी है, लेकिन अब घर पर अगर कोई खतरा मंडराता है, इनकी छत, जो इनकी छत है उस पर कोई खतरा मंडराता है, तो निश्चित रूप में परेशानी का सामना इनको भी करना पड़ सकता है। और इसी को लेकर असमंजस में है, क्योंकि सरकार ने अभी कुछ स्थिति स्पष्ट नहीं की है। लिथियम को निकालना है, उसके लिए माइनिंग करना है, उससे पहले सरकार की हलचलें तेज़ हो गई हैं। और यहाँ पर अब जिस तरीके से एक रायशुमारी हम कहेंगे कि किस जिससे से गिनती जो है वो की जा रही है इस इलाके की, यहाँ पर कितने घर हैं, कितने लोग हैं और कितने वासी जो हैं यहाँ पर रह रहे हैं। कुछ लोग हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, पंच साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पंच साहब, क्या नाम है आपका?
त्रिलोक सिंह जी।
त्रिलोक जी, एक जानना चाहूँगा कि जिस दिन लिथियम की खबर मिली कि लिथियम यहाँ पर निकला है, उस दिन पूरे गांव ने जश्न मनाया था, पूरे देश ने जश्न मनाया था, आप लोगों ने भी जश्न मनाया था, खुशी हुई थी, उस वक्त खुशी किस बात की थी?
खुशी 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 हुई थी, हाँ। खुशी हुई थी। लेकिन हाँ, हमें ये खुशी हुई थी कि लिथियम निकला हिंदुस्तान में है नहीं, और ये पहला नंबर हमारा गांव जो है लिथियम का पहला गांव है जहां लिथियम निकला और हमारे मुल्क को फ़ायदा होगा, हिंदुस्तान को फ़ायदा होगा। लेकिन हमें ये नहीं पता था कि हमारे घर भी इसमें उखड़ जाएंगे। लेकिन लिथियम तो निकालना ही है, लेकिन हमारे अभी तक कोई सौदा लेने वाला नहीं आया। सिर्फ नायब तहसीलदार, पटवारी, चौकीदार और साथ में भी था। और हमने जा कर के जो अपने मोहल्ले के घर थे, परिवार थे, कितने घर हैं, कितने परिवार हैं, सब गिना के कितने मकान हैं, सब गिन के उन्होंने हमारा बाढ़ से ले गए और आज दूसरी बाढ़ में लगे हुए हैं और ये काम चल रहा है। तो अगर हमारे हमें कहीं बसाने के लिए इन्होंने इंतज़ाम करें, जहाँ इधर ही हमें कहीं और दूसरी जगह बसा दें, लेकिन हम जो सौ साल से, हज़ारों साल से हमारे बुज़ुर्गों ने ये जगह ज़मीन थी और हज़ारों साल हमारे बच्चों के लिए आगे चलनी थी, लेकिन ये अब जब हमारे हाथ से चली जाएगी। पहले भी ऐसा हुआ, जब डैम में थे वहाँ से चली गई, थोड़ी ऊपर आए, अब फिर भी कोई साधन नहीं है, इसलिए हम थोड़े दुखी।
तो आप क्या कहेंगे किस तरीके से लिथियम की जो खुशी मनाई गई थी, जो लिथियम मिलने की खुशी लोगों के चेहरे पर देखने को मिली थी, वो थोड़ी बहुत मायूसी में तब्दील हो रही है।
बिल्कुल, जब हमें पता चला, जैसे हम सुबह उठे और जैसे हमने चैनलों पे, सभी चैनलों पे देखा कि news आ रही है और एक वो खुशी का समय भी था, मगर जैसे जैसे समय निकल रहा है और जैसे जैसे इसकी खोज आगे बढ़ रही है, उसके साथ ही हमें परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है। जैसे कि जहाँ पे हमारे दो दिन पहले ही रेवेन्यू डिपार्टमेंट के जो लोग हैं वो आए और उन्होंने कहा कि जो नई कंस्ट्रक्शन है वो नहीं होगी आज के बाद, जो पुराने स्ट्रक्चर्स हैं उनकी जो है काउंटिंग वो चल रही है। और ख़ास तौर पे जो जहाँ पे हम व्यवसाय करते थे, जैसे मैं एक हार्डवेयर बिल्डिंग मटेरियल का काम करता हूँ, सामान रखा था जो थोड़ा बहुत, वो कल से जहाँ पे ग्राहक जो आना वो बंद हो चुके हैं। और उससे क्या हो रहा है कि जो हमारी बेरोज़गारी का जो आगे समय वो अब ख़राब आ रहा है।
तो यहाँ पर कुछ और भी लोग हैं, उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे। सर, आप ही बताइए कि जिस तरीके से अब एक सरकारी तरीका है किसी भी चीज़ को आगे प्रोसेस बढ़ाने को लेकर, लिथियम मिला था तब खुशी मनाई गई, लेकिन अब अगर एक तलवार लटक रही है सिर के ऊपर कि छत ना रहे, अगर व्यवसाय ना रहे, उस चीज़ का भी डर जो है वो
वही डर हमें ज़्यादा सता रहा है इस चीज़ का। जैसे चौरासी के बाद जो एन एच पी सी का हमारा बजट जो है, चौरासी के बाद किसी को इन्होंने वहाँ पर नौकरी का साधन नहीं दिया, तो उसके बाद आज तक लोग इस चीज़ से महरूम रह गए। एन एच पी सी बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, छोटा प्रोजेक्ट नहीं है वो। उसी तरीके से जैसे ये भी आ रहा है तो जहाँ पर भी वैसे ही डर लगा कि उसी तरह से हमें जहाँ से भी उखाड़ के फेंक दें तो हमारा वही हाल हो जाए, तो उस चीज़ का
तो आपको लगा था, आपको जब ये मिला था तो लगा था कि यहाँ पर आपको रोजगार मिलेगा, कामकाज मिलेगा, काम बढ़ेगा,
हाँ वो तो लगा था, लेकिन कई बार डर भी लगता है। जैसे एन एच पी सी का भी ये सोचा था सबने कि रोज़गार मिलेगा, किसी ने किसी ने कुछ नहीं बताया हमें अभी तक।
किसी ने कुछ साफ स्पष्ट बताया? तो आप लोगों को अपने से ही डर लग रहा है।
हाँ, अपने से ही डर लग रहा है।
तो आप साफ तौर पर समझ सकते हैं कि यहाँ पर जितने भी लोग हैं, चाहे सरपंच हैं चाहे पंच हैं, उन लोगों ने सरकार के साथ मिलकर जो खुशी मनाई थी इस लिथियम के मिलने की, वो खुशी अब इनके चेहरे पर थोड़ी सी शिकन जो है वो लाने की कोशिश कहीं ना कहीं नज़र आ रही है। और इन लोगों का साफ तौर पर कहना है कि जिस तरीके से दिन बढ़ रहे हैं, लिथियम की जांच और खोज आगे बढ़ रही है, लिथियम तो मिल गया है, लिथियम निकल गया है, लेकिन अब इसको जिस तरीके से आगे निकालने का प्रोसेस शुरू होगा, और ये करीबन पाँच किलोमीटर का एक दायरा है जिसके अंदर ये लिथियम पाया गया है। ऊपर की पहाड़ी से लेकर नीचे चिनाब दरिया तक ये पूरा लिथियम के पहाड़ हैं। करीबन साठ मीट साठ फीट नीचे तक खुदाई करने के बाद वो लिथियम का प्योरेस्ट फॉर्म जो एक्सट्रैक्ट फॉर्म जो है वो निकलना शुरू होगा। तो जब खुदाई शुरू होगी तो घर भी टूटेंगे, मकान भी टूटेंगे, दुकानें भी टूटेंगी, व्यवसाय भी उजड़ेंगे और हो सकता है इन लोगों को यहाँ से रिहेबिलिटेट करने की भी बात सामने आए। इसी बात की आशंका, इसी बात का डर इनके चेहरे पर साफ नज़र आ रहा है। और इन लोगों का कहना है कि अगर प्रोसेस कोई शुरू किया गया है तो हमें समय रहते खुलकर बता दे सरकार, ताकि हमें अचानक कोई ऐसा धक्का ना लगे, अचानक कोई हमारे सामने ऐसी बात ना आए, क्योंकि हमारे व्यवसाय, हमारे बच्चे, हमारे बच्चों का भविष्य जो है वो इसी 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 ज़मीन के साथ जुड़ा हुआ है और अगर हमारे पास ये ज़मीन ही नहीं रहेगी तो उनका भविष्य हम उज्जवल कैसे बनाएंगे। लिहाजा सरकार अगर कोई रिहेबिलिटेट करने का प्लान भी कर रही है तो इनको समय रहते बता दे ताकि ये इसके लिए पूरी तरीके से तैयार रहें। कैमरा पर्सन विजेंद्र के साथ रमन सैनी, सलाल गांव, रियासी।